हिमाचल परदेश के किनोर जिला मुख्याले रिकांग पियों में जन्मंच कारेकरम का आयजन किया गया जन्मंच के अध्यक्ष्टा शेहरी विकास मंत्री सर्वीन चोधरी ने की इस मौके पर किनोर के कॉंग्रेसे बिधायक जगत सिंग नेकी भी मोजूद रहे कारेकरम के दुरान मंच पर एक पंचायत परदान के सवाल पर भी बात हो गया आब इस भी बात ने थमने के बज़ाय राजनेतिक रंग लेना शुरू कर दिया है रविवार को हिमाचल परदेश के किनोर जिला मुख्याले रिकांग पियों में भी जन्मच कारेकरम का आयोजिन किया गया जन्मच कारेकरम के अध्यक्षता शेहरी विकास मंत्री सर्वीर्ण चोधरी ने की इस मौके पर किनौर के विधाय का जगत सिंग नेगी भी मौजूद रहे कारेकर्म के दुरान एक पंचायत परदान के सवाल पर बिवाद भी हो गया था अब इस बिवाद ने थमने की बजाए राजनेतिक रंग लेना शुरू कर दिया है जगत सिंग नेगी ने मंच पर बैठे हिमाचल वन निगम के उपाध्यक्ष सूरत नेगी पर अभद्धर व अशोबनी टिपनी तक कर डाली थी जगत सिंग नेगी और उनके समर्थों दोरा जगत सिंग में हंगामा करने के बाद जगत बाइक आउट भी किया गया था आज विदायक जगर सिंग नेगी और हिमाचल वन निगम के अध्यक्ष सूरत नेगी में फिर से जुबानी जंग शुरू हो गई है दोनों ही नेता एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा कर महुल को गरम कर रहे हैं सारी घटना पर शहरी विकास मंतरी सर्वीन चौदरी का कहना है कि कुछ लोग किनौर में हर जन मंच पर यही कहते आए हैं इससे पहले जिला किनौर के पूह में और टापरी में भी जन मंच हुआ था वहां भी कुछ लोगों ने ऐसी ही हरकतें की थी उन्होंने का कि विधायक ने नौतोड के मामले को लेकर सुप्रीम कोट में एननोसी मिलने का हवाला दिया इस पर उन्होंने विधायक से सुप्रीम कोट केस स्टेटमेंट की मांग की ताकि सरकार उस आधार पर काम कर सके सर्वीन चौधरी नेकाग की मंच पर हिमाचल प्रदेश वन निगम के उपाद्यश को बिधायक द्वारा आभधर टिपनी की गई जो की दुर्भाग गेपुर्ण है मुझे ऐसा लगता है उसको बात में इतना सुन्दर बढ़िया स्वस्थ पर्मपरा के साथ जन्मच चला अभी तक और लोग सारे सेटिस्वाई होके गए हैं अब नो तोड के मुते को जो सुप्रेम पोर्ट में का हवाला दिया आ गया मैं कहना नहीं चाहदी जी लोक्त प्र वी वीडियोग्राफी है इसमाद की मैंने प्रशन किया है कि सुप्रीम पोर्ट के अगर कोई अदेश है तो वो सरकार को दिया जाए और उनके पास ऐसा कोई डाकुमेंट नहीं था केवल जूत की गपती और जिस तरीके से बिहेव किया गया और यहां के हमारे चेर्मेन ज और से पूरा सायोग मिला वहीं हिमाचल वनिगम के उपाध्यक्ष सूरतनेगी ने बताया कि पिछले पांच वर्षों में विदायक ने स्थानिय क्षेत्र के विकास निधी का बड़े पेमाने पर दूरू पोक किया है वे मांग कर रहेंगे कि SIT का घठन करके इसकी लाक जारी किया था जिसमें 16 लाक की गड़ बड़ी हुई है उन्होंने बताया कि विदायक हर विकास वा जन्मंच कारेकरम में मौजूद होकर लोगों के समस्याओं का निराकर्ण करवाने की बजाए उसमें बादा डालने का काम करते हैं वे किनौर के विकास में वीलिन की भूमी का निभा रही हैं उन्होंने बताया कि विदायक मर्यादाओं को भूल अबद्र भाशा का भी प्रियोग करते हैं वे उनसे हैसियत पूछ रहे हैं उन्हें ग्यान होना चाहिए कि सरकार में राज्य मंत्री के स्तर का ओधा उनका है बैठकों में चाहिए वो P.S.E. का हो चाहिए लाड़ा का बैठकों हर जगा जो है ये व्यक्ति किनौर के मुद्दों को ना उठा कर किनोर की समस्याओं के समधान के लिए जो बैटके हो रही है जो मंत्री आ रहे है उसको डिस्टप करने का प्रयास कर रहा है और कुल मिलाके मैं यह सकता हूँ कि ये कह सकता हूँ कि जगत सिंग का जो रोल किनौर के अंदर आज है वो किनौर के जन भाउनाओं के विरोध में हैं किनौर का विकास के विरोध में हैं और विलियन की भूमी का वो किनौर के अंदर निबा रहे हैं हम चाहे वो भारतिय जंता पाटी है ज़े पॉट उन्होंने कहा कि एक बीजेपी के छुटबुया नेता को मंच पर बिठाया है और मैं छुटबुया नेता नहीं हूँ जगत सिंग कान खोल के सुन ले मैं हिमाचल सरकार में राज्य मंतरी के लेबल का जो जिवेबारी मुझ सरकार में मिली है और जहां तक बात है एक उसके साथ साथ और उन्होंने कहा कि ना सूरत है ना सीरत है तो माम अइम जगत सिंग जरा फोटों खीच के देख लेना किसका सूरत है और किसका नहीं है इसलिए मैं ये तूर मेरे किराईटी में परना नहीं चाहता है ना हमारी पार्टी इसका इसाज़त देती है लेकिन मैं ये सपच शब्दों में कहना चाहता हूँ कि जिला किनौर के अंदर विकास में जो भी बादत बनेगा उसका मूँ तोड़ जवाब दिया जाएगा और मैं देख रहा था एक कारेकरम में वहीं किनौर के विधायक जगत सिंग नेगी ने बताया कि मंतरी ने महिला से बदसलोकी की दूसरा सरकार में बैठे लोग और अधिकारी किनौर के लोगों को गुम रहा कर रही है जन्मंच में लोगों को खुल कर बात करने का मौका नहीं दिया जा रहा नौतोड भूमी मामले में लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है उन्होंने मंत्री पर भी आरोप लगाए कि उन्होंने नौतोड भूमी वारे जानकारी नहीं थी और ना ही उन्हें प्रोटोकोल का पता है मंच पर संबोधन में भी उन्हें नजर अंदाज किया गया उन्हेंने बताये कि इस तरह से जन्मंचों का आयोजन, लोगों का समय और सरकार के धन का दुरूपयोग है जलापरसिद भाई तो खहर उनका है तो आगी पूरे पूंचे वे मंत्री सवा ग्यारा बज़े आ लिए पूरे पूंचे वे मंत्री सवा ग्यारा बज़े आरी है कहलते वे संगला से भूंच हो गाना है जो मंत्री का जो है ये सैर मंच हो गया है कोई भी मुद्दा पूरा नहीं होता है आपका जो है एक टीपिकेट देने का लिए मन्च बनाया हुआ लोगों को जो साइटिपकर दस दिन पहले चाहिए आपको दस दिन इंसा कराते हैं, आपका जो इंतिकाल होने है रेवन्यू के, वो जो महिना पहले होना चाहिए जन्गमंच के लिए रखा जाता है, ताकि उस दिन मंतरी कुछ ने कुछ बाढ़ते वे दिखे, ये काम आज के रेड में यहाँ पर हो रहा है, कायकर में एक बार फीट वक्त तो चला है, छोट से प्रेक काई मिलते हैं प्रेक के बाद,